Good evening to all of you.
Good evening sir.
मुझे थोड़ा
Good evening.
Good evening to all of you, good evening, good evening, Good evening बच्चे, good evening.
Good evening sir.
Good evening sir. Sir आपका कैमरा सेट नहीं है।
good. एक सेकंड में देख रहा हूँ ना, ये थोड़ा सा बिगड़ जाता है कभी कभी। लो जी, डन हो गया।
Yes sir.
Yes sir.
हम्म, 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 हम्म। शुरू करें भी काम।
Yes.
तुम्हारे तो मजे हो गए, छुट्टियाँ मिल गई तुम्हें दो, हैं? वेरी गुड। सबसे ज्यादा तो अवनी खुश लग रही है, इतना मैंने अवनी को आज तक खुश नहीं देखा पिछले दो ढाई महीने से। मतलब तुम्हें तो पता क्या चाहिए, एक दिन क्लास एक दिन छुट्टी, एक दिन क्लास एक दिन छुट्टी। ओए हाय हाय क्या बात है, हम्म, धन्य हो।
Yes sir. Sir अगले दिन ज़्यादा अच्छे से पढ़ा जाता।
नहीं तुम्हारी जिंदगी वैसे पढ़ने में कटने वाली है अब। चलो भी काम शुरू करते हैं। चार बज के ग्यारह मिनट हो गए, तो एक हल्का सा रिव्यू ले लेते हैं परसों वाली क्लास का। हम कोवलेंट बॉन्ड सीखना शुरू करे थे, लैंगम्यूर कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं इसको। कोवलेंट बॉन्ड बेस्ड है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे, ठीक है ना। और कंप्लीट क्या करना है, ऑक्टेट कंप्लीट करना है अकॉर्डिंग टू हम अभी ऑक्टेट रूल ही चल रहे हैं, ठीक है ना। इसमें पार्टिसिपेट कौन कर रहा है, एटम्स कर रहे हैं, और वो कहाँ से होंगे, नॉन मेटल्स ही होंगे जनरली। अगर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग दो की हो तो सिंगल बॉन्ड बनता है, चार की शेयरिंग हो तो डबल बॉन्ड बनता है, और छह की शेयरिंग हो तो ट्रिपल बॉन्ड बनता है। अभी मैं एग्जांपल हाइड्रोजन के बाद फ्लोरीन का भी दे रहा हूं, क्लोरीन का भी दे रहा हूं, ऑक्सीजन का भी दे रहा हूं और नाइट्रोजन का भी दे रहा हूं, ठीक है ना। और भी निखिल क्या हाल है तेरे? वेरी गुड। लो जी, उसके बाद हम डिस्कशन करने शुरू हुए वैलेंसी के बारे में ना। अंशिता को क्या प्रॉब्लम आ गई?
Sir मुझे एक डाउट था एग्जांपल सेवन पूछ।
एग्जाम्पल सेवन कहां पर?
सर जो सब्जेक्टिव बुक में।
एक सेकंड रुक जाओ बस।
फिर वैलेंसी की बात चली, number of unpaired electron इधर in the ground state और इन एक्साइटेड स्टेट। फिर मैं आपको बताना शुरू हुआ लोन पेयर क्या है, तो लोन पेयर की डेफिनेशन हो गई है paired electrons in the outermost shell, ठीक है ना। और उसके बाद मैंने हाइड्रोजन की वैलेंसी एक बताई क्योंकि इसके आउटर मोस्ट में एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है जी। उसके बाद check excited state, excited state check कैसे होती है? सबसे पहले आउटर मोस्ट में देख लिया करो पेयर्ड है कि नहीं है, जोड़े हैं कि नहीं है, दो इलेक्ट्रॉनिक ऑर्बिटल में है कि नहीं है, और एम्प्टी ऑर्बिटल है कि नहीं है। अगर ये दोनों बातें फुलफिल हो जाए तो समझ लो कि वहाँ एक्साइटेड स्टेट आने वाली है, वहाँ एक्साइटेड स्टेट आने वाली है। तो बोरोन के बारे में देखा, ग्राउंड स्टेट वैलेंसी वन है, एक्साइटेड थ्री है, और 99 नहीं 100% कंपाउंड्स ऑफ द बोरोन तीन वैलेंसी में, आपको पता ही है, B F three, B C L three, B B R three, B R, B B R three के बाद B I three, B two O three, H three B O three, सारे तीन वैलेंसी में। कार्बन भी मैंने बताया था आपको आउटर मोस्ट में ग्राउंड स्टेट में दो है, लेकिन जैसे ही इसको एक्साइटेड स्टेट में भेजोगे तो इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चार है। और एक्साइटेड चेक करने का तरीका मैंने भी बताया था आपको। नाइट्रोजन में बेचारे में एक्साइटेड हो ही नहीं सकता क्योंकि उसके पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल नहीं है। ऑक्सीजन में एक्साइटेड हो ही नहीं सकता क्योंकि उसके पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल नहीं है। लेकिन नाइट्रोजन अपना फोर्थ बॉन्ड बना सकता है, जिसको कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलेंगे, अब से एग्जैक्ट पंद्रह से बीस मिनट बाद, ठीक है ना, फोर्थ बॉन्ड बना सकता है। असाइनमेंट के पहले पेज पे क्वेश्चन है, nitrogen can form the maximum number of bonds, तो तुम्हारा आंसर है फोर। तीन तो उसकी कोवलेंसी है, तीन तो उसकी वैलेंसी है, तीन तो उसके कोवलेंट बॉन्ड है, और चौथा उसका कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, अभी बताऊँगा थोड़ी देर में। ऑक्सीजन अपनी मैक्सिमम वैलेंसी की बात करते हैं तो अभी फिलहाल ये दो शो कर रहा है, एक्साइटेड में जा नहीं सकता। किसी को एक्साइटेड तक पहुँचने के लिए किस बात की नीड है, आपको बार बार बताया, किसी भी एक्स, हाँ एम्प्टी ऑर्बिटल्स चाहिए, paired electron plus empty orbital, ठीक है ना। दोनों कंडीशन जरूरी है लगनी वहाँ, दोनों कंडीशन जरूरी है वहाँ लगनी, ठीक है जी। फ्लोरीन की बात कर ले तो फ्लोरीन के आउटर मोस्ट में मेरे ख्याल में होमवर्क था, बच्चों ने निकाला होगा। फ्लोरीन के आउटर मोस्ट में कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, एक, वैलेंसी हो रही है वन, तो यहाँ इसको समराइज कर दें। फ्लोरीन की बात की आपने, फ्लोरीन की जो वैलेंसी है वन है, और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कितने आ रहे हैं, तीन आ रहे होंगे, हो सकता है आपने काम किया हो, ठीक है।
Yes sir.
नियॉन में वैलेंसी जीरो आ रही है और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन चार आ रहे होंगे, ठीक है।
Yes sir.
सोडियम की बात हुई नहीं, मैग्नीशियम की बात हुई नहीं, एल्यूमिनियम की बात हुई नहीं, सिलिकॉन की बात हुई, ठीक है जी, ठीक है जी।
Excited.
ग्राउंड स्टेट की इसकी वैलेंसी दो है और एक्साइटेड स्टेट की वैलेंसी इसकी फोर है, ठीक है जी।
Two. State में four.
और जब ये ग्राउंड स्टेट में है ना तो लोन पेयर एक रहता है इसके ऊपर, ठीक है जी।
Yes sir. One lone
सिलिकॉन के बाद पंद्रह नंबर पे फास्फोरस आ जाएगा, तो इसकी वैलेंसी ग्राउंड स्टेट की तीन है,
Three.
और एम्प्टी डी ऑर्बिटल होने की वजह से एक्साइटेड स्टेट में इसकी वैलेंसी पाँच है, ठीक है ना। तो जब वैलेंसी तीन चल रही हो तो लोन पेयर एक ही होता है इसके ऊपर, और वही एक्साइटेड होती एक्साइटेड स्टेट में इसकी वैलेंसी पाँच और लोन पेयर जीरो हो जाएगा। किसी को फास्फोरस सिलिकॉन सीखना हो तो बोलो, साइड में जगह पड़ी है, लिख देता हूं।
फोर फास्फोरस की।
फास्फोरस का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन तो शायद बच्चों को पता हो,
Yes. Yes, sir.
ठीक है जी, three S two, three P three, three D zero, लेकिन डी ऑर्बिटल खाली पड़ा हुआ है, डी ऑर्बिटल खाली पड़ा हुआ है। अब जिस भी बच्चे ने इस क्वेश्चन को अराइज किया है वो थोड़ा सा सीख लो कि इसके आउटर मोस्ट में एक तो लोन पेयर है ये, उसके आउटर मोस्ट में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये तीन है, तो इसकी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी सब बच्चे समझदार है, तीन है। और अगर मैं इसी को एनर्जी प्रोवाइड कराऊं, बिना एनर्जी के तो कोई एक्साइटेड होगा ही नहीं, तो इसका ये पेयर्ड अपने ही शेल के, वर्डिंग सुना करो, अपने ही शेल के डी सबशेल में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इसके पास अब वैलेंसी इन एक्साइटेड स्टेट कितनी हो रही है, फाइव। तो आपको शायद पता हो पीसीएल थ्री भी इस दुनिया में एग्जिस्ट करता है, पीसीएल फाइव भी एग्जिस्ट करता है। तो कोई मेरे से पूछेगा what is the valency of phosphorus, तो मैं बोलूँगा इसकी वैलेंसी तीन भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती है। तीन वैलेंसी किस बिहाफ पे चलेगी, तीन वैलेंसी किस बिहाफ पे चलेगी, ग्राउंड स्टेट के बिहाफ पे, और एक्साइटेड में पाँच। हाँ एक बात और ध्यान रखना, वैलेंसी तीन है और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने जा रहे हैं इसके पास, एक,
One.
ठीक है जी। तो इतनी बात अगर आपको, अभिनव ने हाथ खड़ा किया, जल्दी से बोलो बच्चे ताकि हम ज्यादा उलझे ना।
सर अगर हमसे जनरली पूछ लिया अभी लोन पेयर कितने तो ग्राउंड स्टेट पे बताएँगे क्यों सर
नहीं, लोन पेयर तो लोन पेयर ही होता है ना, हमेशा ग्राउंड स्टेट, एक्साइटेड की बात नहीं करनी होती है। जब मेरे से फ्लोरीन के लोन पेयर पूछेगा मैं तीन ही बोलता हूँ, वैलेंसी एक बोलता हूँ, क्लोरीन में भी वैलेंसी एक बोलता हूँ, लोन पेयर तीन बोलता हूँ। जनरल बात करनी होती है तब। जब भी मेरे से लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछे ना, जैसे फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, मेरे से वैलेंसी पूछेगा one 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 one, ठीक है ना, और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछेगा तो तीन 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 तीन। इन जनरल बात करनी होती है, इन जनरल बात करनी होती है ऑलवेज, इन जनरल बात करनी होती है, कंपाउंड के अकॉर्डिंगली बात बदलनी होती है, वो उसकी पॉसिबिलिटीज है। एक क्वेश्चन भी मेरे पास आ रखा था, what is expanded, यही एक्सपेंडेड है, तीन से पाँच हो जाना। एक्सपेंड किसको बोलते हैं, हिंदी में सीखो फैलना। तो अब कोई अपने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को फैला ले अगर, बढ़ा ले अगर, तो आपने क्या बोल दिया, एक्सपेंडेड कोवलेंसी। और कोवलेंसी वैलेंसी में लिटरली कोई फर्क नहीं है भाई, क्योंकि वो है क्या, कोवलेंट बॉन्ड, सिंपल।
तो इन जनरल बात करनी होती है ऑलवेज। कोई पूछेगा oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, पूरा sixteen group, how many lone pair in valency, your answer should be 2 2। जो ऑक्सीजन का हाल है वही सल्फर का हाल है, वही सिलीनियम का हाल है, वही सबका हाल है। कोई पूछेगा nitrogen family, how many lone pair in valency, तो आप valency 3, lone pair 1 always. Ground state in general बात करनी होती है। बोलो भी अभिनव सिंह। चलो अब मैं इस मॉलिक्यूल को सिखा रहा था, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को। हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट में एक अनपेयर्ड है, दूसरे भी एक अनपेयर्ड है। अगर ये दोनों शेयरिंग कर ले तो सिंगल बॉन्ड बन जाएगा। इसी टोन पे मैंने आपको ऑक्सीजन सिखाना है, बाकी इसको सिखाने के तो वीबीटी पूरी आपके पास आ ही रही है, कंप्लीट वीबीटी आपके पास आ ही रही है। ऑक्सीजन का 8 नंबर है, electron configuration one S two, two S two P four है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, अगर आप सीखने में इंटरेस्टेड हो, और इलेवेंथ को तो ये बात बोलनी नहीं पड़ती वैसे, क्लियर ना। How many unpaired electrons are here? 2। तो जैसे अभी अभिनव ने पूछा था उसके अकॉर्डेंस में इसके पास कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, दो और दो ही लोन पेयर है। एक तरफ ओ लिखा, दूसरी तरफ ओ लिखा, ओ टू है ना, ओ टू। इस पे आपने लोन पेयर्स लिख दिए, लोन पेयर्स लिख दिए। ये तो अपना एक्सपेंशन भी नहीं कर पाएगा, भाई के पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल ही नहीं है। कोई भी सेकंड पीरियड का मेंबर, लाइनें याद रख के चलो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बड़ी काम आनी है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम रेजोनेंस कर रहे होंगे, ये लाइनें बड़ी काम आनी है। कोई भी सेकंड पीरियड का मेंबर अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर पाता, no expansion is possible with respect to second period members. कोई भी सेकंड पीरियड का मेंबर अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर पाता due to the lack of empty d orbitals. अभी आपने देखा था नाइट्रोजन के पास पेयर्ड पड़े लेकिन फिर भी एक्सपेंशन नहीं हुआ, ऑक्सीजन पे पेयर्ड पड़े फिर भी एक्सपेंशन नहीं हुआ, फ्लोरीन के पास भी पेयर्ड इलेक्ट्रॉन पड़े तीन तीन जोड़े फिर भी एक्सपेंशन नहीं हुआ, एम्प्टी डी ऑर्बिटल ही नहीं है। पांचवी बार बोल रहा हूं इस लाइन को, no expansion of octet is possible with respect to the members of second period due to the lack of, deficiency of, absence of empty d orbitals. Empty d orbital की कमी होने से, छठी बार बोल रहा हूं, एम्प्टी डी ऑर्बिटल की कमी होने से सेकंड पीरियड का कोई भी मेंबर अपनी वैलेंसी या अपना ऑक्टेट एक्सपेंड नहीं कर पाता। चलो जी, अब इसके पास एक अनपेयर्ड, एक और अनपेयर्ड, इसके पास भी एक अनपेयर्ड, एक अनपेयर्ड। तो ये वाला अनपेयर्ड अगर इसके साथ शेयर कर ले, लो जी, तो आप भी समझदार हो, दोनों के आउटर मोस्ट में बॉन्डिंग करने से आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, चार शेयर्ड हो गए, और इसी को रिप्रेजेंट करने का दूसरा तरीका क्या है, वो डबल ओ।
इसी को रिप्रेजेंट करने का दूसरा तरीका क्या है? O double O. O double O पे बाय डिफॉल्ट लोन पेयर है, आपको लिखने की नीड नहीं होती बार बार। जब भी कोई वाटर लिखेगा ना, जैसे किसी ने कहा वाटर का फॉर्मूला लिखो, आपने लिख दिया। अब इस पे बाय डिफॉल्ट दो लोन पेयर हैं। मैं रोज आके थोड़ी बताता हूँ आज हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे बच्चों, आज हम केमिकल बॉन्डिंग शुरू कर रहे हैं बच्चों, आज हम ये कर रहे हैं बच्चों, अरे ऐसा थोड़ी बोलता हूँ रोज आके आपको। तो ये फॉर्मेलिटी की नीड तो तब है ना जब आप मेरे को जानते नहीं हो, आपको बोलते ये शक्ल वाला बंदा आ गया पक्का केमिस्ट्री पढ़ाएगा ये तो। मेरी बात समझ गए ना? अब मैं इधर से द लिविंग वर्ड, आज हम लिविंग वर्ड शुरू करने वाले हैं। आपको ये क्या कर रहा है यार आज, आपको शक होने लगेगा ये अजीब सी सी बातें कर रहा है, थोड़ा सा बहकी बहकी सी। लेकिन मैं आपको वाटर का मॉलिक्यूल लिख दूँ, उसके ओ पे दो लोन पेयर लिख दूँ, आपको ये हाँ ये काम ठीक कर रहा है, चाहे समझ में आता है नहीं आता अलग बात है, लेकिन ये बात तो ठीक कर रहा है क्योंकि इसके सब्जेक्ट की बात कर रहा है। क्लियर ना? तो ओ पे दो लोन पेयर लिखने की नीड नहीं है, बाय डिफॉल्ट है। अमोनिया कोई कहेगा बहुत काम आएँगे बच्चे, अभी कह रहा हूं केमिकल बॉन्डिंग पूरी केमिस्ट्री का बैकबोन है, काम नहीं चलता इसके बगैर। मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अमोनिया लिख के कह दूँगा ये लुईस बेस है, तो लुईस बेस वो होते हैं जो लोन पे डोनर, लेकिन तुम्हें पता होएगा इस पे लोन पेयर है तभी तो ऐसी बातें कर पाओगे ना। वहाँ आधी एनर्जी तो इसी में लग जाएगी लोन पेयर प्रूव करने में, और अगर लोन पेयर प्रूव्ड होएगा तो पूरी हंड्रेड परसेंट एनर्जी इसको लुईस बेस प्रूव करने में लगा देंगे। तो इस चैप्टर से ही सीख कर जाओ, गलती से भी इग्नोरेंस मत दो, क्लियर ना? इस वहम में जियो कि तुमने दसवीं में केमिकल बॉन्डिंग पढ़ी थी और उस बेसिस पे तुम लोग एक सौ अस्सी में से एक सौ पिचासी नंबर ले लोगे, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी में तुम लोग। क्लियर ना? तुम्हारी दसवीं वाली केमिकल बॉन्डिंग से तुम्हारे नंबर नहीं आने बीस पच्चीस भी, ये ध्यान रखना, क्लियर ना? तो O2 को सीखने के बाद नेक्स्ट मॉलिक्यूल में आपको N2 सिखा रहा हूं, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन। इसकी सीआईडी आप कर चुके हो ऑलरेडी कि इसके आउटर मोस्ट में तीन अनपेयर्ड है, एक लोन पेयर है, one S two, two S two, two P three, one S two, two S two, two P three. लिखने का तरीका क्या है? ये है, how many unpaired? Three. और मेरे कहने से थोड़ी इतनी समझ तो तुम्हें भी आ रही है अब कि नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट में तीन अनपेयर्ड हैं और एक लोन पेयर है। अब इनके बीच में शेयरिंग हो, क्योंकि अगर ये अकेला डोनेट कर दे और दूसरा अकेला एक्सेप्ट कर ले, जो कि नाइट्रोजन जैसे एटम के लिए पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंगली बड़ा डिफिकल्ट टास्क है। नाइट्रोजन हाफ फील्ड है, इसका इलेक्ट्रॉन निकालने में बड़ी डिफिकल्टी होएगी। अगर आयन ही बनाना है, मान लो कटायन बनाना है तो डिफिकल्टी। दूसरा एक और प्रॉब्लम है, इसको एक्सेप्ट करने में भी प्रॉब्लम है। मैं तो कह रहा हूं पुराने चैप्टर की हल्की फुल्की बातें भी याद रखो तभी समझ में आ जाएगा ना। ये बहुत अच्छा एक्सेप्टर है ना बहुत अच्छा डोनर है।
इलेक्ट्रॉन इसको एक्सेप्ट कराने में प्लस हो गया था, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी याद करो, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी प्लस थी, तो इसको इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने में भी दिक्कत है और इसको इलेक्ट्रॉन रिमूव करवाने में भी दिक्कत है। तो बढ़िया सा समझौता क्या हो रहा है, शेयरिंग करवा दो एन। और आपको थोड़ी देर पहले बताया था, कल भी बताया था, आज रिवीजन करवाया था कि अगर कोई तीन तीन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ले तो ट्रिपल बॉन्ड बनता है। और नाइट्रोजन पे बार बार लोन पेयर लिखने की नीड है नहीं, वो बाय डिफॉल्ट है उसके ऊपर। नाइट्रोजन पे बार बार लोन पेयर लिखने की नीड नहीं है, वो बाय डिफॉल्ट है उसके पास। तो कुल मिलाकर आपको ये प्रूव करना था कि दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से सिंगल बॉन्ड बनता है, चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से डबल बॉन्ड बनता है और छह इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से ट्रिपल बॉन्ड बनता है। और अब इसके बाद थोड़ा सा और शुरू हो जाते हैं जी, जिसका नाम है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। फिर एक क्वेश्चन मेरे को बोला था एक बच्चे ने, अंशिता ने, वो मैं समझाऊँगा। क्वेश्चन नंबर था आपके पास सिक्स सेवन जो भी था, सेवन था थिंक ना। लो जी, कोऑर्डिनेट बॉन्ड के बारे में इंफॉर्मेशन ले लो। कोऑर्डिनेट बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड ध्यान से सुनना भाई, इसी का दूसरा नाम डेटिव बॉन्ड भी है। डेटिव बॉन्ड का मतलब होता है डोनर बॉन्ड, इसी का दूसरा नाम डेटिव बॉन्ड भी है ना। सबसे पहली बात, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिनके बीच बनता है, जैसे हम लिखते हैं ना पार्टिसिपेटिंग यूनिट्स कौन है, पार्टिकल्स कौन है, तो पहले वाले में कैटायन आयन थे, दूसरे वाले में एटम्स थे, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर है कौन, यूनिट्स या पार्टिकल्स कौन है। तो जवाब है एटम्स भी हो सकते हैं, जवाब है मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, जवाब है एटम्स और मॉलिक्यूल्स दोनों हो सकते हैं अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना हो तो। चलो जी, minimum condition to show the coordinate bond, minimum conditions, minimum क्या चाहिए, मिनिमम से मिनिमम क्या चाहिए, लिसन केयरफुली, मिनिमम से मिनिमम क्या चाहिए if you want to make the coordinate bond, कम से कम क्या रिक्वायरमेंट है, कम से कम, ध्यान से सुनो भाई, minimum one lone pair of electron, कम से कम एक लोन पेयर चाहिए। लाइक अमोनिया पे एक लोन पेयर है, वाटर पे दो लोन पेयर है, हमें तो एक ही चाहिए ना, क्लियर। पीएच थ्री फॉस्फीन है, एक लोन पेयर है, क्लियर। इसी तरीके से एच टू एस सल्फर पे मिनिमम एक लोन पेयर है। ऐसे इनको बोलते हैं प्राइमरी अमाइंस, इन पे एक लोन पेयर है। एटलीस्ट एक लोन पेयर तो चाहिए चाहिए। और दूसरी तरफ Minimum one empty orbital. कौन सा एम्प्टी ऑर्बिटल? मैंने कोई कंडीशन तो लगाई नहीं। एस भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। और अगले साल बारहवीं में जब कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री पढ़ोगे, कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री नाम से चैप्टर ही दस दिन लगेंगे उसको पढ़ाने में, आपकी बारहवीं क्लास में। उसमें रोज इसी बॉन्ड के बारे में बात हो रही होगी, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलते हैं। तो वन वेरी सिंपल थिंग, जिसके पास भी लोन पेयर होएगा उसको आप डोनर बोलोगे, जिसके पास एम्प्टी ऑर्बिटल होएगा उसको एक्सेप्टर बोलोगे। जिसकी जेब में पैसे पड़े हो डोनर ही हो सकता है, और जिसकी जेब खाली हो एक्सेप्टर ही होएगा। सिंपल थी मैं तो, लोन पे डोनर एक्सेप्टर, क्लियर। चलो जी आगे बढ़ते हैं। इसमें एक पेज ऐड करता हूं।
ब्रैकेट में क्या लिखा है?
मार्केट में मतलब
ब्रैकेट में कोऑर्डिनेट बॉन्ड।
ब्रेक, डोनर, डोनर ये लिखा है डोनर और ये लिखा है एक्सेप्टर।
नहीं सर, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में हेडिंग के।
डेटिव बॉन्ड, ये
Yes sir.
D A T I V E dative bond, D A T I V E dative bond.
Okay Sir R N H two किसके लिए लिखा है?
क्या चीज है?
आर एन एच टू एग्जाम्पल्स में लिखा है।
प्राइमरी अमाइन बोलते हैं पुत्र जी इसको। वो कई बार ना हमें फ्लो में ऐसे लगना लगता है कि बच्चों को पता होएगा, आप ग्यारहवीं क्यों हम भूल जाते हैं कई बार ना, इनको बोलते हैं प्राइमरी अमाइंस।
Okay sir, thank you.
वो फ्लो फ्लो में रनिंग में बोल देते हैं। कई एग्जाम्पल तो आपको देने भी नहीं होते, वो भी दे देते हैं, क्योंकि प्राइमरी अमाइन है और तुम्हें पता ही नहीं प्राइमरी अमाइन होते क्या है। ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सीखोगे after the nomenclature, primary amine, ठीक है ना। ऐसे यहाँ सेकेंडरी अमाइन भी लिख सकता था मैं, R two N H, tertiary भी लिख सकता था R three N. Nitrogen show करना था मेनली, क्योंकि नाइट्रोजन पे तीन वैलेंसी में एक लोन पेयर फिक्स है, नाइट्रोजन पे तीन वैलेंसी में एक लोन पेयर फिक्स है, ठीक है ना, ऑलवेज। तो मिनिमम वन एम्प्टी ऑर्बिटल किसी भी मॉलिक्यूल या आयन पे चाहिए, वो एक्सेप्टर बन जाएगा। इस पेज में कोई दिक्कत हो तो बोलो।
No sir.
चलो जी, पार्टिसिपेटिंग यूनिट्स बता दी गई हैं, मिनिमम कंडीशन बता दी गई है, क्लियर ना। और इसको शो कैसे करते हैं? Coordinate bond, coordinate bond is shown by arrow. Coordinate bond को शो करने का तरीका है, और एरो का डायरेक्शन भी कैसे होएगा? Direction of arrow, donor to acceptor, donor से एक्सेप्टर की तरफ एरो होएगा, डोनर से एक्सेप्टर की तरफ। डोनर कह रहा होएगा मैंने इसको इलेक्ट्रॉन दिए हैं, ऐसे करके डोनर ऐसे करके कह रहा होएगा मैंने इसको इलेक्ट्रॉन दिए हैं, क्लियर, डोनर टू एक्सेप्टर। अब इसके एग्जांपल्स पे चलते हैं। निखिल सर ठीक हो?
चलो बिल्कुल ठीक है। वो दादी अम्मा वाली कहानी वाला सिस्टम है भाई, बोलते रहा करो हाँ जी हाँ जी, क्लियर है। निहारिका सो गई, स्नेहा सो रखी है जैसे,
No sir.
Sir.
क्या
नहीं। तनवीर, किरतवीर, अवनी, अरमान, प्रणव, गोयामा।
सदमे में ही है
क्यों सदमा क्यों लग गया तू? तेरे घर पे कौन सा बकरा कट गया भाई?
No sir.
हाँ
सर
नहीं, तो जो पेपर ही नहीं दिया फिर काहे की गशी पड़ी हुई है? <laughs> वो तो
तो सर आपको कितनी बार कहा है प्री बोर्ड्स तो दिए हैं उसके बेस पर है।
Yes.
सर प्री बोर्ड ऐसे दिए थे जैसे बोर्ड आ गया बोर्ड में ऐसे कर देंगे।
Yes.
हमेशा ही।
ये ये सही बात थी। हमने तो ये सोचते थे कि बोर्ड्स की टाइम है।
प्री बोर्ड सर क्लास टेस्ट था सर
Yes sir.
Yes sir. Yes.
Yes.
नहीं हाँ।
तब टाइम देते थे।
कंप्लीट भी नहीं हुए। सर हमारे को तो प्री बोर्ड डाले भी इतने मुश्किल से ये सोच के कि बच्चे इतने दिनों से घर पे ही हैं कुछ सात साल बाद।
Yes sir.
Yes sir.
अब अच्छा है कि मैं चुप रहूँ, मैं कुछ बोलूँगा तुम बोलोगे टोट मार रहे हो, इसलिए मुझे पढ़ाने दो, है ना।
मार दो सर
ना ना रहने दे, रिजल्ट आने के बाद देखो टोंट तो
हक बनता है तो हमने दिए ही नहीं तो हम सुनेंगे।
रिजल्ट आने तो फिर अभी टोंट बचा के रखे हैं रिजल्ट के बाद के लिए। कोऑर्डिनेट बॉन्ड को शो करने का तरीका है एरो। एरो कहाँ से होएगा? डोनर से एक्सेप्टर की तरफ, डोनर से एक्सेप्टर की तरफ। इसके एग्जांपल्स पे चलते हैं बच्चे, जैसे अमोनियम है, ठीक है ना। चेक करना भी इसमें डोनर कौन है, एक्सेप्टर कौन है। आपके पास डोनर है अमोनिया, और बार बार कहता हूँ कि अमोनिया सिंपली कहीं भी लिखा हो तो कोई जरूरी नहीं कि हर बार लोन पेयर शो किया जाए, होता है उसके ऊपर, नीड हो तो शो कर दो, नहीं तो रहने दो। आगे H plus है, H plus मतलब वन एस जीरो, तो कौन डोनर है कौन एक्सेप्टर है?
Donor is ammonia and acceptor is
hmm बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, ठीक है ना।
Acceptor is hydrogen.
तो इसने अपना लोन पेयर H plus के एम्प्टी ऑर्बिटल को डोनेट करना है। अमोनिया ने अपना लोन पेयर, अमोनिया ने अपना लोन पेयर H plus को डोनेट करना है। लो जी डोनेट कर दिया। तो इसको कलेक्टिवली आप अमोनियम लिख रहे हो। आपके आरपीएस थ्री के पहले क्वेश्चन में अमोनियम का लुईस डॉट स्ट्रक्चर भी उसने बनवा रखा आपसे,
Yes sir.
क्लियर ना। तो ये NH4 का स्ट्रक्चर बन गया। ये तो थे आपके पास एक मॉलिक्यूल एक आयन पार्टिसिपेट कर रहा है, ऐसा और भी हो सकता है। हाँ जी, अमोनिया एंड BF3 के बीच बॉन्ड बना के देख लेते हैं। अमोनिया एंड BF3, ध्यान से सुनो भाई, अमोनिया मैंने लिख दिया ये, और फिर आपसे बार बार बोला अमोनिया लिखने में, मेरे ख्याल में इसको दसवीं बार बोल रहा हूँ, अमोनिया लिखने में, अमोनिया लिखने में लोन पेयर बार बार रिप्रेजेंट करना जरूरी नहीं होता, वो है बाय डिफॉल्ट, नीड हो तो उठा लो, नहीं तो छोड़ दो, क्लियर। अब इस BF3 पे चलते हैं। इस BF3 के चलने में इसके पास एक एम्प्टी पी ऑर्बिटल है। बच्चे कहते हैं ये हमें कैसे पता चलेगा? पता चलेगा, पीछे चलना पड़ेगा थोड़ा सा। आपने ध्यान नहीं दिया होगा, ध्यान दिया होगा तो बहुत अच्छी बात है।
ये लो जी, दिख रहा है कुछ जिसपे तीन मार्क किए हुए, ये वाला, ये वैलेंसी, ये वैलेंसी, ये वैलेंसी, वापिस ये वाली इसकी क्या हो गई है, वैलेंसी, वैलेंसी, वैलेंसी तीन हो गई। और ये कौन हो गया, एम्प्टी ऑर्बिटल, ठीक है ना। और कौन वाला एम्प्टी ऑर्बिटल है, P, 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 P empty orbital. तो बच्चे पी एम्प्टी ऑर्बिटल को कहाँ रिप्रेजेंट करवाया, ये देखो बोरोन के पास ही करवाया। तो अमोनिया ने अपना लोन पेयर बोरोन को डोनेट कर दिया और ये भाई साहब उसी तरीके से मेंटेन्ड है। हाँ, इतना ध्यान रखो, डोनर पे और एक्सेप्टर पे कोई चार्ज ना हो तो रिजल्टेड भी कोई चार्ज नहीं आता। क्लियर। अब देखो ना, डोनर न्यूट्रल था, एक्सेप्टर केटायन था, तो रिजल्टेंट मॉलिक्यूल पे भी कैटायनिक चार्ज आ गया। डोनर कैसा था, दिख ही रहा होगा आपको, स्मार्ट हो सारे के सारे, ऐसा आपको फील होता होगा कभी-कभी, न्यूट्रल। और एक्सेप्टर भी कैसा है, न्यूट्रल। तो बना हुआ मॉलिक्यूल भी कैसा है, न्यूट्रल। तो आपने सामने वाले मॉलिक्यूल के साथ अपनी तरफ से कोई पंगा नहीं लेना। डोनर जैसा हो, मतलब डाउन, अ, अ, मेरे जवाब देना क्वेश्चन का, डोनर नेगेटिव हो, मान लो, मान लो डोनर नेगेटिव हो, एक्सेप्टर पॉजिटिव हो, तो रिजल्ट क्या दोगे? वेरी गुड, समझ गए ना मेरी बात को आप लोग। बस यही हरकतें करते रहना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में इससे ज्यादा कोई दम नहीं है। क्लियर। अमोनिया शो कर दिया, NH3BF3 show कर दिया। ऐसे अगर आप H2SO4 पे आना चाहते हो लुईस डॉट स्ट्रक्चर में, क्लियर ना, चेक करना, ये H2SO4 है जी, सल्फर लिखा, इसकी अपनी ओरिजिनल वैलेंसी दो है, वो हमने शो कर दी। जो इसके लोन पेयर थे, सल्फर के पास अभिनव ने क्वेश्चन पूछा था, क्या मैं लोन पेयर दो और वैलेंसी दो बोलूँगा? मैंने कहा परफेक्ट है, जब भी आपसे बात की जाए तो जनरल बात करा करोगे, जनरल। तो इसने अपना लोन पेयर, अपना लोन पेयर ऑक्सीजन ऑक्सीजन को डोनेट किया, ये इसका लुईस स्ट्रक्चर बन गया है। सल्फर का लोन पेयर ऑक्सीजन के ऑर्बिटल्स को डोनेट हुआ है, तो ये इसका H2SO4 का स्ट्रक्चर बन गया है। ऐसी कोई HNO3 बनवाना चाहेगा, यहां नाइट्रोजन है, डबल बॉन्ड ओ है, OH है, नाइट्रोजन ने अपना ओरिजिनल काम कंप्लीट कर दिया, क्या तीन वैलेंसी। अब इसका जो लोन पेयर है वो O को डोनेट हुआ, तो नाइट्रोजन और O के बीच में क्या बन गया है? Coordinate bond. Who is the donor? Nitrogen. Who is the acceptor? Oxygen. Oxygen acceptor कैसे बन गया? आप स्मार्ट हो, हैं बिल्कुल उसके पास, बिल्कुल है जी।
एम्पियर बाई
One S two, two S two P four, outer most में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सिक्स। और मैक्स कहां तक जा सकता है? आठ तक।
एक
तो क्या करेगा? दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। तो वो नाइट्रोजन ने अपना पूरा सेट, पूरा पेयर, पूरा लोन पेयर ओ को डोनेट किया है। तो आपके पास क्या बन गया? H N O three. ऐसे और भी मॉलिक्यूल बना सकता हूं, लेकिन अभी कंट्रोल करते हैं खुद को ना, क्योंकि कोऑर्डिनेट बॉन्ड ही चैप्टर नहीं चल रहा, बाकी और बातें हैं हमारे पास। तो एक बार पीछे की तरफ चलते हैं, रिवीजन कर रहा हूं जिससे आपकी बुक से आपको वर्ड टू वर्ड पढ़ना आसान हो जाए। रिवीजन है भाई, when in the formation of a bond electron pair, lone pair is donated by one atom but shared by both the atoms so as to complete the octet of both the atoms, then the bond formed is called the coordinate bond or dative bond. Clear है? अब इसमें एक छोटी सी बात और लिख लो जो यहां से मुझे कंक्लूसिव निकलकर सामने आई है। ये चल रहा था फोर्थ, अब चल रहा है फिफ्थ नंबर पॉइंट। क्लियर? ये आयनिक बॉन्ड नहीं है, it is, तभी मैंने एक बात बोली थी, आपने ध्यान दिया हो, मैंने कहा जी अगर चार्ज किसी के पास है तो रिजल्टेंट चार्ज हो जाएगा, अगर कोई दोनों न्यूट्रल है तो दोनों न्यूट्रल रहेंगे। It is not the complete donation, it is not the complete donation of electron, it is not the complete donation of electrons. और एक बात और सीख लेना, after the formation, after the formation, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन कि sir coordinate bond covalent bond ही होता है क्या? तो मेरा जवाब है हाँ। After the formation of coordinate bond, after the formation of coordinate bond, it behaves like, it behaves like covalent bond. Bond बनने के बाद, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने के बाद, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने के बाद इसका बिहेवियर कोवलेंट जैसा ही होता है, but it is not the mutual sharing. ये म्यूचुअल शेयरिंग नहीं है। म्यूचुअल समझते हो ना, दोनों साइड से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग मतलब दोनों का कंसर्न हो। इसमें सिंगल साइडेड डोनेशन है, लेकिन it is not the complete donation. आपने इतने एग्जांपल देखे हैं, चार एग्जांपल देखे, तो donor is not the complete donor, acceptor is not the complete acceptor.
Sharing but not the both sided sharing, बीच का बॉन्ड है, आयनिक और कोवलेंट के बीच का बॉन्ड है। कौन? कोऑर्डिनेट। तभी बोला जाता है इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं उन दोनों के बीच में एग्जिस्ट करती हैं। कोवलेंट से थोड़े ज्यादा एमपीबीपी, आयनिक से थोड़े कम एमपीबीपी, इनके बीच में से एग्जिस्ट करती है इनकी प्रॉपर्टीज। तो ये बहुत अच्छे अच्छे कैरेक्टरिस्टिक बोर्ड पर आ गए। एक बार मैं पीछे चलता हूं। The atom which contributes electron pair is called the donor, while the atom which accepts it is called the acceptor. Clear? The bond is represented by an arrow drawn from donor towards the acceptor. ये अमोनिया का एग्जांपल दिया बच्चे इसने। क्लियर? इसके बाद कुछ दिया कि नहीं दिया पता नहीं। हाँ, फॉर्मेशन ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड भी दिया है। इसका तो लुईस डॉट बना लेना, वैसे ही समझ में आ जाएगा। क्लियर? कार्बन लिखा, हाँ। ऑक्सीजन लिखा, हाँ जी। कार्बन के आउटर मोस्ट में सबको पता है ग्राउंड स्टेट में क्या पड़ा रहता है, और ऑक्सीजन के ग्राउंड स्टेट में क्या पड़ा रहता है, सबको पता है। ये बात तो हमने सीख ली।
Yes.
दो UP, one LPE in ground state, दो एलपीई और दो यूपीई। आपको यूपीई एलपीई समझ में आ रहे हैं?
Yes, sir. Yes, sir. Unpaired or two pair.
हाँ जी, ठीक है जी। अब बात सुनो ध्यान से स्मार्ट बच्चे हो। ये लो जी शेयरिंग हो गई, ये शेयरिंग हो गई। अब ना तो पेट इसका भरा ना इसका भरा, दोनों के पेट खाली हैं। कार्बन का पेट भी खाली है, ऑक्सीजन का भी। कैसे गिन लो, one two three four five six. Oxygen का पेट भी खाली है, one two three four five six. तो अगर अब कोई एक डोनर बन जाए, चेक कर लें, carbon one S two, two S two, P two है, oxygen one S two, two S two, P four है। अगर इसके पास भी लोन पेयर है, इसके पास भी लोन पेयर है। अगर एक डोनर हो जाए, अगर मेरी बात को ध्यान से सुन रहे हो, कार्बन क्या बनेगा? Acceptor. On which behalf? Number of lone pairs on the oxygen are two. तो अब रेड पेन से इंडिकेट कर रहा हूं, इसने अपना लोन पेयर इसको डोनेट किया। फिर मैं कह रहा हूं coordinate bond is not the complete donation, is not the complete accepting electron, not the formation of cation anion, कुछ नहीं है ये। It is not the mutual sharing, ये दोनों ही बॉन्ड नहीं है, ना तो आयनिक है कंप्लीटली ना कोऑर्डिनेट, अ, कोवलेंट है कंप्लीटली। तो भाई ये oxygen as a donor role कर रहा है और ये एज एक्सेप्टर रोल कर रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? नंबर ऑफ लोन पेयर के बिहाफ पे हमने इसको इजीली एक्सप्लेन कर दिया है। और फाइनली अगर कोई इंडिकेट करना चाहता है सिंपलेस्ट तरीके से, लो भाई इसका लुईस डॉट बनाओगे तो ये ऐसे ही बनेगा। हो सकता है आपने बनाया भी हो इसका लुईस डॉट।
बोलो जी। पाँच मॉलिक्यूल एक्सप्लेन कर दिए मैंने आपको, और ये पाँच आराम से आराम से 150 हो जाएँगे जब आप बारहवीं क्लास का कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री चैप्टर कवर कर लोगे। एक भी फॉर्मूला याद नहीं करोगे लेकिन ढेरों आपके दिमाग में समझ आ जाएगी, अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी कि किसी के एमपीटीडी को, किसी के एमपीटीपी को, किसी के एमपीटीएस को, मतलब एक्सेप्टर होनी चाहिए और मिनिमम एक लोन पेयर होना चाहिए। हमारी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में नेक्स्ट ईयर इसको जो, जो डोनर होता है ना लोन पेयर का, आपका कोई सीनियर हो बारहवीं क्लास का, उसे पूछना, क्लियर ना, उसको लीगेंड बोलते हैं, L I G N D, ligand. Ligand का मतलब होता है लोन पे डोनर, लीगेंड बोलते हैं। और वो सारे के सारे लीगेंड लुईस बेस भी होते हैं, वो लिमिटेड रखते हैं, यही रोकता हूँ बात को, क्लियर ना, नहीं तो ये बातें बढ़ती चली जाती हैं फिर आपको थोड़ी सी। हाँ जी,
सर अगर ऑक्सीजन एक लोन पेयर डोनेट कर देगा तो सर उसके पास तो छह इलेक्ट्रॉन रह जाएँगे।
नहीं डोनेट बच्चे कंप्लीट थोड़ी किया है अभी ना, तूने कहीं बीच में गैप डाल दिया बात के बीच। इसने कहा it is not the complete donation of electron, it is not the complete donate. ये एक्चुअल में ना डोनेट करने के बाद भी इसी का है, यूँ समझो ना, मैं बताता हूँ, शेयरिंग जैसे ही है, तभी मैंने बोला था कि ये बीच का bond, after the formation of coordinate bond it looks like covalent, it is looks like.
शेयरिंग जैसे हो गया।
तो कई बार तो बच्चे कोवलेंट कोऑर्डिनेट को कोवलेंट मानते ही नहीं है, बहुत बहुत ज्यादा मेरे से इस बारे में डिबेट करने आते हैं, लड़ाई करने आते हैं, सर ये देखो, मैंने कहा क्या देखो, कभी कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, इसको मैं क्यों गिनूं हाइब्रिड स्टेट फाइंड करने में। मैंने कहा ये बनने के बाद वैसे ही है, बट म्यूचुअल शेयरिंग नहीं हुई। अभी ना मैं बताता हूँ, यूँ सुन, देख मेरी बात सुन, दो बंदे बिजनेस शुरू करना है, ठीक है, एक के पास दस हजार रुपया, दूसरे के पास भी दस हजार रुपया, दोनों ने बीस हजार का टोटल कलेक्शन किया और एक बिजनेस शुरू कर लिया, ठीक होगी बात। ये आज की 2021 के रेफरेंस में नहीं, 1921 के रेफरेंस में बोल सकता हूँ ना, नहीं तो दस दस हजार से कौन सा बिजनेस स्टार्ट होना है, लेकिन कर लिया मान लो उन्होंने, ठीक है ना, अच्छा मोमोज की रेडी लगा ली, चलो दस दस हजार रुपये लगा के दोनों ने, मेरी बात समझ गए। अब उससे उनका बिजनेस स्टार्ट हो गया। अब ये बन गया कोवलेंट बॉन्ड, दोनों ने दस दस हजार रुपये लगा दिए, कोवलेंट बॉन्ड बन गया, ये बन गया कोवलेंट बॉन्ड। हटाओ इनको, दूसरा सीन पकड़ते हैं। एक बंदे के पास बीस हजार रुपए, मतलब टोटल आपको वो काम करने के लिए बीस हजार चाहिए थे, एक बंदे के पास बीस हजार और एक के पास जीरो है, एक के पास बीस हजार है लोन पेयर है मतलब, एक के पास जीरो है, एम्प्टी ऑर्बिटल है मतलब। दूसरा जो जीरो वाला है ना, वो कहता है यार मैं ना शॉप पे बैठ जाया करूँगा, बिजनेस में मैं एक्टिवली बैठूँगा, तो बीस हजार रुपए लेके गायब रहना, घर पे सोता रहना आराम से। तो एक डोनर हो गया, दूसरा एक्सेप्टर हो गया। लेकिन अगर मार्केट में जो बंदा बैठा उससे पूछेगा कितने में बिजनेस शुरू किया, चाहे उसने एक, एक, एक पैसा नहीं लगाया, बोलेगा ना बीस हजार रुपए लगे, तो बना तो वही बीस हजार का शेयरिंग ही, बना तो वही बीस हजार का शेयरिंग ही। तो इसको बोलते हैं क्या हम लोग कि कोवलेंट बॉन्ड में म्यूचुअल शेयरिंग है। आपके सामने बोर्ड पर ये देखो लाइनें पढ़ो, after the formation of coordinate bond it behaves like covalent, उससे ऊपर पढ़ो it is not the complete donation of electron, और उसके नीचे लिख पढ़ो ब्रैकेट वाला, but it is not the mutual sharing, ये म्यूचुअल शेयरिंग नहीं है, दोनों ने बराबर पैसे नहीं लगाए, दोनों ने बराबर इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं किए, एक ने एम्प्टी ऑर्बिटल प्रोवाइड कराया और एक ने पूरी तरह से एक्सेप्ट किया है। लेकिन बनने के बाद ये कोवलेंट जैसा ही है, बस शो करने का तरीका अलग है। हाँ, अभिनव इतनी बात बोल सकता है कि जो डोनर हुआ उस पर कुछ तो इंपैक्ट आएगा, तो मैं अभिनव की बात को सपोर्ट करता हूं। जिसने डोनेट किया उस पर पार्शियल पॉजिटिव आ जाता है और जो एक्सेप्ट कर रहा है उस पर पार्शियल नेगेटिव। पार्शियल का मतलब है फुल पॉजिटिव नेगेटिव नहीं आना, लेस देन वन। मैं इस बात को सपोर्ट कर सकता हूं, ये लाइन जोड़ सकते हो आप लोग ऐसे सातवें पॉइंट में। क्लियर ना? डोनर पार्शियल पॉजिटिव, भाई डोनर है, है उसकी जेब से कुछ निकला है तो आप उसको पार्शियल पॉजिटिव, और एक्सेप्टर इसने कुछ पाया है वो भी इलेक्ट्रॉन, तो पार्शियल क्या लिख सकते हो, नेगेटिव। तो ये बातें आपको बड़ी हेल्पफुल होंगी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जाकर, तो गलती से भी ध्यान इधर उधर मत करना, आपको नुकसान होएगा अदरवाइज। ठीक है जी,
फोर्थ पॉइंट बता।
फोर्थ है ही नहीं इस पे, फोर्थ तो एग्जाम्पल है अमोनियम वगैरह।
ओके सर।
फोर्थ कौन सा हो गया वैसे, तुम क्या पूछना चाहती थी उसको, हो सकता है पांचवा हो वो, बताना कौन सा है।
नहीं सही पूछा था मैंने, फोर्थ पॉइंट लिखा नहीं होता, वो एग्जांपल को थर्ड में कंसीडर कर।
ओके, पहला है कि इसमें कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, एटम, मॉलिक्यूल, आयन, कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। मिनिमम कंडीशन एक लोन पेयर एक एक्सेप्टर होना चाहिए। कोऑर्डिनेट बॉन्ड को एरो से शो करते हैं, डोनर से एक्सेप्टर की तरफ। अमोनिया ने अपना लोन पेयर H plus को दिया, अमोनियम बन गया। अमोनिया ने अपना लोन पेयर BF3 को दिया, और पस्तीस क्या कर रही है, अमोनिया ने अपना लोन पेयर, अभी पंद्रह मिनट आएँगे चाय पी लेना, मम्मी को बोलो चाय रख दे गैस पे।
नहीं सर, एक्चुअली आज तबीयत खराब है थोड़ी सी।
ओके, अमोनिया ने अपना लोन पेयर BF3 को डोनेट किया, तो अब जिसने डोनेट किया पार्शियल पॉजिटिव, दूसरे पे पार्शियल नेगेटिव। पाँचवें नंबर पे कंप्लीट डोनेशन नहीं है। छठे नंबर पे इसका बिहेवियर कोवलेंट जैसा ही होता है, और लास्ट लिखा है म्यूचुअल शेयरिंग नहीं है, और सातवें नंबर पे लिखा है जो डोनर उस पे पार्शियल पॉजिटिव और एक्सेप्टर पे पार्शियल नेगेटिव। बड़ी सिंपल सी बात थी, पांच सात सेकंड के अंदर सारा सारा आप लोग कवर कर सकते हो। और ये कार्बन मोनोऑक्साइड का और एग्जाम्पल आ गया, आपकी बुक से आया वो। तो क्या मैं ऑक्टेट रूल की बुराइयाँ शुरू करूँ? मुझे वीबीटी शुरू करनी है इसके बाद।
Yes sir.
क्योंकि इस पर नहीं नहीं करते आपको, नहीं नहीं पच्चीस क्वेश्चन मिल जाएँगे सारे के सारे आरपी असाइनमेंट बुक के अंदर। Limitations of the octet rule, वैसे सिंपल सा ट्रिक बना रखा है मैंने तो इसके लिए, जिनके पास आठ ना हो, less than eight more than eight, वो सारे एक्सेप्शन है। Limitations of the octet rule. फिर हमारा वीबीटी शुरू हो जाएगा, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, वो कोवेलेंट बॉन्ड को ही समझाने के लिए देते हैं हम लोग। Limitations of the octet rule, limitations of the octet rule शुरू करें भाई।
Yes.
यार ये सारे बच्चे सो रहे हैं क्या? ये प्रांजल हो गया, गुरकीरत, रूपन, ध्रुव गोयल, आदर्श, अनुषा, जसजोत, सिद्धार्थ, गुरकीरत, अमन,
सर मेरा कनेक्शन अनस्टेबल हो रहा है।
रिया, रोहित, गुरसिदक, रमन। हाँ जी बोल ही रहे हो तो अटेंडेंस होएगी बाय डिफॉल्ट।
No sir.
नहीं नहीं अपने इंडिविजुअली दे दो, बाकी मैं देखता रहता हूँ। ये जतिन हो गया, आजाद प्रीत, हाँ भी हाथ नीचे करो, कोई बात नहीं। गुरनूर, गुरनूर कोई क्वेश्चन है तो पूछो। हे गुरनूर, अगर आपके पास कोई प्रश्न है तो आप पूछें, पुत्र या पुत्री। नहीं, चलो लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल की बात करेंगे, ध्यान से सुनो। लिमिटेशन, नंदिनी कहाँ है क्लास के अंदर है आज? ये मेरे से ना झूठ मारती कि मैं क्लास में होती हूँ, ये देखो क्लास में है नहीं आज ना। ये करीब मैं हमेशा क्लास में होती हूँ, और ये पिछले पाँच दिन से क्लास नहीं लगा रही, बस पहली क्लास में होती है उसके बाद बाहर जाती है कि मेरे को केमिकल बॉन्डिंग आता है अच्छे तरीके से। और अब ना आप में से कुछ जनता मेरी चुगली करेगी उसको ना व्हाट्सएप पे कि सर तेरे बारे में ये बोल रहे थे।
हम करते हैं
नहीं, जो करते हैं वो वो भी पता है मुझे, जो करते हैं वो भी पता है मुझे जो करते हैं। मेरे पास सारी खबरें रहती हैं, मैं सीआईडी रहती है मेरी हर जगह पे। ओए पाप पार्थ, चलो जी, हाँ तोबा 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 ना।
Not possible sir.
आप
चलो अच्छी बात है, चलो काम पे आते हैं। तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड सीख लिया, कोवेलेंट बॉन्ड सीख लिया, आयनिक बॉन्ड सीख लिया, ऑक्टेट रूल सीख लिया, लुईस डॉट है उसमें थोड़े से आप कंफ्यूज हो, अभी भी कंफ्यूज हो, वो सारी जनता हर बारी होती है, लेकिन खत्म होने तक सारे, क्योंकि अभी हाइब्रिडेशन आ रहा है इस, इस, इस चैप्टर का बैकबोन, ये ऑर्गेनिक, ये पूरी केमिस्ट्री का बैकबोन है, और इस चैप्टर का बैकबोन है हाइब्रिडेशन। उसके सीखने के बाद ना कम से कम सत्तर मॉलिक्यूल सीखोगे उसके अंदर, methane, ethane, ammonia, phosphine, H two S O four, sulphate, तो वहाँ से लुईस डॉट फिर बनाने आ जाएँगे आपको।
क्लियर ना? क्योंकि वीबीटी खत्म होती है उसी पे शुरू हो जाएँगे हम लोग। अभी 14 लेक्चर है हमारे पास, उसमें आज पांचवा दिन है, तो फुल फ्लैश लेक्चर है हमारे पास। डाइपोल मोमेंट को अगले टेस्ट में डाल दिया गया है। पहले इस बार था डाइपोल मोमेंट, वो अगले में ट्रांसफर कर दिया। वो दो ढाई दिन का टॉपिक था, तो हमने सोचा उसका टाइम अगले में दे, आगे छह लेक्चर है। एमओटी और डाइपोल मोमेंट इकट्ठे करवा देंगे वहाँ से।
टेस्ट फिर आगे हो गया सर।
नहीं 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 नहीं, वो आगे शायद दो लेक्चर थे, वो तीन कर देंगे पढ़ाने के, मुझे लगता नहीं चेंज करेंगे। अब फिर बाकी मैनेजमेंट वाले क्या करते हैं, हमें उस पर बोदर नहीं करना चाहिए। अभी तो नौ दिन है, नौ दिन बाद क्या होता है, एक और फेस्टिवल आ जाएगा इतने में। तो लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल ध्यान से सुनो भाई, बुराइयाँ करनी है तो मैं बुराइयाँ करने से पहले बता दूँ कि आप बुराइयाँ करने के दो तरीके ढूंढ लो। जिसके पास आठ ना हो, less than eight more than eight, less than eight more than eight, बस बात खत्म। उसके बाद फिर बनाना शुरू कर दो इन चीजों को कि कौन कौन मॉलिक्यूल ऑक्टेट रूल का एक्सेप्शनल है, लिमिटेशन है, ड्रॉबैक है। तो जिसके पास लेस देन एट हो तो भाई हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल सारे के सारे एक्सेप्शनल ही हुए, वो क्यों स्टेबल है? और आप में से मैक्सिमम जनता जानती है। हाँ ना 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 ना, उसके लिए भी अच्छी बात बोलो ना, एनर्जी लूज, डुप्लेट शुपलेट को गोली मारो। यार दुनिया के हंड्रेड परसेंट मॉलिक्यूल स्टेबल होने के पीछे सिंगल मोस्ट वजह है द, हाँ एग्जैक्टली, ये तो एक सपोर्टिव फैक्टर है पुत्र। Octet rule is a supportive factor बस। ऑक्टेट रूल जब कुछ समझ ना आ रहा हो तो नौवीं दसवीं में ही सिखा के निकल लेते हैं, लेकिन एक्चुअल रीजन जो है ना वो एक ही है।
एक्सोथर्मिक।
हाँ, जितना और जितना एक्सोथर्मिक होएगा, जितना एनर्जी लूज करेगा, जितना एनर्जी रिलीज करेगा, उतना स्टेबल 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 होता चला जाएगा। क्लियर ना? तो पहली बात उठा लें, कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन, मैं लिखूँगा बोर्ड पे अभी ना, उस उसी नोट्स को उतारना। Octet rule is not satisfied in compounds of hydrogen where it completes its duplet because hydrogen has one shell which can contain only two electrons. तो सिंपल सी बात है, नंबर वन लिमिटेशन में किसको पुट कर देते हैं, कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन। इसके आगे कुछ लिखने की नीड है ही नहीं। और आपने एक बहुत अच्छी बात बोली थी, ये डुप्लेट ओबे कर रहा है कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन। और कंपाउंड्स लिखने की नीड क्या है, बेचारा एक ही तो है इस दुनिया में, एच एच। एच सी लिखोगे तो वहाँ भी डुप्लेट कंप्लीट कर रहा है। इश्मित थप्पड़ खाओगी। अच्छा मेरे से पूछ रही हो, अभी थोड़ी देर में मैं भी उबासियाँ मारने शुरू कर दूँ। मैं तो क्लास में कहता हूँ कि यार बच्चे कैसे भी चल सकता है, टीचर आइडियल होना चाहिए बस, टीचर शुड बी आइडियल। उसको उबासी भी नहीं आनी चाहिए, उसको नींद भी नहीं आनी चाहिए, उसको पढ़ाना भी बहुत अच्छा आना चाहिए, उसकी राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, है वो दिखने में स्मार्ट होना चाहिए, खड़ा ढंग से होना चाहिए, चलता फिरता, और सारी दुनिया की सारी क्वालिटी टीचर के अंदर होनी चाहिए। <laughs>
तो वो मेडिसिन ली उसकी वजह से थोड़ी थोड़ी।
किसी और।
सारी दुनिया बीमार चल रही है मतलब।
नो सर हमारे तो
ओके अच्छा चलो जी, तो compounds of hydrogen one S two, इसने डुप्लेट ओबे किया। और मैं फिर कह रहा हूं बच्चे, इसको सिर्फ दो वर्ड्स में क्यों नहीं सीख रहे हो? जो less than eight more than eight है सारे एक्सेप्शन है, जो less than eight more than eight है सारे एक्सेप्शन है, बस बात खत्म करो। और देख देख कर पता चलता जाएगा। अभी सेकंड पीरियड पे आऊंगा, दूसरी ब्रांच में आपसे बात करके लिखता हूं। सुनो, एग्जिस्टेंस, अभी लिखना मत आप लोग, जो मैं लिखूंगा उसको लिखना बस। Existence of compounds with incomplete octet of the central atom hypovalent. तो मैं यहां हाइपोवेलेंट लिख दूं। हाइपो का मतलब तो बच्चों को पता होएगा,
Less.
Very good, less than eight मतलब कमी, लेस देन एट, ठीक है जी। अब हाइड्रोजन के पास शुरू हो जाए, हीलियम है जैसे, हीलियम तो कंपाउंड ही नहीं बनते, अगले पे चले लिथियम, बिल्कुल भी रट्टे नहीं मारने, पीरियोडिक टेबल कवर कर लो और उस चैप्टर को पढ़ने का फायदा तो होना चाहिए ना। लिथियम प्लस, लिथियम प्लस के बाद डुप्लेट ही ओबे हो रहा है। तो अगर मेरे को कोई कह रहा हाइड्रोजन, मैंने कहा ये भी तो हाइपो है यार, तभी तो इतनी देर से चिल्ला रहा हूं कि अपने दिमाग में लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल पे एक लेक्चर नहीं दस मिनट का थ्योरम होना चाहिए। Less than eight more than eight, less than eight more than eight, less than eight तो दो हो, चार हो, छह हो, सब उसी में आ जाएंगे ना। डुप्लेट को अलग लिखने की नीड कहाँ है भाई? ड्रॉपर बैच हो, बारहवीं पास बच्चे हो तो टाइम कम होता है, मैं सीधा काम करता हूं, हाइपो हाइपर एग्जाम्पल, बात खत्म। तुम्हारे साथ टाइम है तो ऐसी बातें कर लो जिसे तुम पढ़ो तो लाइन टू लाइन तुम्हें पता होगी सिनॉप्सिस में क्या लिखा हुआ है। पहला हाइड्रोजन के कंपाउंड, भाई वो भी तो लेस देन एट है। अब हाइपो, तो ये भी तो हाइपो हुआ ना, हाइड्रोजन वाला भी तो आठ से कम है, तो विद रिस्पेक्ट टू एट तो ये हाइपो हुआ ना। हाइपो का मतलब बच्चे ने बोला था अभी कमी, लेस, ठीक है ना, तो लेस देन एट हो गया। अब मेरे साथ टिकना, मेरे पास तीसरा कंपाउंड है लिथियम क्लोराइड, लिथियम तो लिथियम प्लस, इसके आउटर मोस्ट में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन है और ये ढेरों कंपाउंड्स बना रहा है, चाहे एल आई एफ बना दो, चाहे एल आई सी एल बना दो, चाहे एल आई टू ओ बना दो, लिथियम प्लस में ही रहता है। चलो इसके बाद beryllium B E F two, चौथे नंबर पे है ना, B E C L two, B E B E, ऐसे ढेरों। किसी को सीखना हो तो बेरिलियम के साथ मैंने दो कोवलेंट बॉन्ड बनाए। अगर बच्चे को ना पता हो तो मैं पीछे चलता हूं, मेरे साथ रहना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। लिमिटेशन जब फिंगर टिप्स पे आ जाएंगी तो लोगों को बताते घूमोगे। आओ मेरे साथ। ये मैंने एक बेरिलियम का वैलेंसी लिखा था यहां कहीं, बेरिलियम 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 यहां पे है, बेरिलियम पिछले पेज पे थी ना, ये रहा।
Yes.
देखो जी इसकी वैलेंसी कितनी आ रही है, मैंने कहा जी सौ परसेंट कंपाउंड मेरे पास बेरिलियम कंपाउंड, बेरिलियम की दो वैलेंसी में। तो थोड़ा सा नजर मारो, ये तो खाली पड़े दोनों के दोनों, तो कोई आपसे आने वाले टाइम में, फिर कह रहा हूँ प्लीज ध्यान रखना, क्योंकि तुम लोग एक्चुअल में सही एलिजिबल बंदे बनते हो सेलेक्ट होने के लिए, तुम प्रॉपर एक एक चीज सीखते हुए जाते हो, तो तुम्हारे पास एलिजिबिलिटी ज्यादा बनेगी, लेकिन सीखना पड़ेगा। ये देखो आउटर मोस्ट में दो है, तो इस बेरिलियम ने अपने दोनों इलेक्ट्रॉन्स को शेयरिंग वेरिंग में यूज कर लिया, क्लोरीन के साथ, आयोडीन के साथ, फ्लोरीन के साथ, ऑक्सीजन के साथ। तो भाई इस बेरिलियम के आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन तो चार ही हुए ना शेयर करने के बाद। लेकिन BeF2 आप देख लेना एक्सोथर्मिक कंपाउंड है, BeCl2 exothermic compound, stable compound that mean. तो क्या ऑक्टेट ओबे करके स्टेबल हुआ? ना ना, बिना ऑक्टेट की स्टेबल हो गया। तो मैं तो कह रहा हूँ octet rule is a supporting factor. Octet rule is only the supporting factor. The main reason behind the stability of compound is release of the energy. बात खत्म। तो BeF2 के बनने में भी एनर्जी रिलीज हुई, BeCl2 के बनने में भी रिलीज हुई, BeO के बनने में रिलीज हुई, 100% कंपाउंड्स ऑफ बेरिलियम बनने में एनर्जी रिलीज हुई। लेकिन ऑक्टेट तो कंप्लीट नहीं हो रहा, तभी तो कह रहे हैं लिमिटेशन है, तभी तो कह रहे हैं एक्सेप्शनल है। तो अगर आप मेरी बात को सुने और समझे तो बेरिलियम के लिए अगर पेपर वाला पूछता है how many electrons in the outermost shell of beryllium now in BeF2, your answer should be 2 bonds, 4 electrons. ऐसे ही BeCl2, ऐसे ही BeO, ऐसे ही ढेरों कंपाउंड बेरिलियम के बन जाएँगे। Compounds of beryllium in 2 valency. चलो ऐसे ही मैं आपके सामने बोरोन रख रहा हूँ, boron F3, boron Cl3, boron Br3। अब पीछे जाने से इस, इसी जगह प्रैक्टिस कर लेते हैं। बोरोन की वैलेंसी क्या थी? 3, एक्स, एक एम्प्टी ऑर्बिटल था, ज्यादा से ज्यादा ये कितने बॉन्ड बना पाएगा? यहाँ ग्राउंड स्टेट में 3 बॉन्ड, आ, एक्साइटेड में 3 वैलेंसी, 3 bond. How many electrons each bond indicates 2, each bond indicate 2, each bond indicates 2। Outermost में कितने इलेक्ट्रॉन हुए? 6। होने कितने चाहिए according to octet rule? Chemistry में कोई रूल नहीं है ऐसा, केमिस्ट्री में कोई रूल नहीं है कि 8 ही होने चाहिए। ये तो हम लुइस कोसेल के पीछे पड़ गए हाथ धो के कि उसके अकॉर्डिंगली 8 होने चाहिए, जिसमें 8 नहीं हुए उसके अकॉर्डिंगली अनस्टेबल है, जबकि हमारे accordingly BF3 very stable compound है, BCl3 very stable compound है, boric acid very stable compound है, अपनी अपनी 3 वैलेंसी में बोरोन, ये बोरिक एसिड लिखा हुआ है। इसके बारे में तुम जानते हो मोल कंसेप्ट में इसका एन फैक्टर 1 था,
यस।
ठीक है नहीं? हाँ जी बोलो जी, कोई क्वेश्चन था शायद, एक सर की आवाज आई थी।
चलो अच्छी बात है। अनीश मित्तल को क्या हुआ?
नेटवर्क प्रॉब्लम
इतनी खतरनाक नेटवर्क प्रॉब्लम है। कौन से इलाके में नेटवर्क प्रॉब्लम है? एक बार वीडियो ऑन कर देखते हैं तो बाहर जाता है कि नहीं जाता, फिर मैं तेरे को एंट्री करा लूँगा। ये इतना सुंदर लग रहा है यार, तू मेरा हीरो, अरे यार कमाल है, और तू कह रहा नेटवर्क प्रॉब्लम है, मैं भी झूठ मारी जा रहा है।
तीन बार लीव हो गया।
चल ठीक है, बंद कर ले फिर। B F three, B C L three, B B R three, H three B O three, ठीक है जी। एक बार फिर आगे झांके जी। उसने कहा इन सम कंपाउंड्स, बच्चे ध्यान से सुनो, मैं पॉइंट टू पॉइंट चल रहा हूं। हाइड्रोजन वाला, फिर आपको ना एक, अ, पर्टिकुलर लाइन मिल जाएगी, इससे नीचे वाले हाइपो है, इससे ऊपर वाले हाइपर है, ठीक है ना। अभी अभी हाइपो के बारे में बात चल, हाइड्रोजन भी हाइपो है भाई, डुप्लेट फॉलो हो रहा है। Now the number of electrons surrounded the central atom less than 8, this is specially the case with elements having less than 4 valence electron, जैसे beryllium, less than 4 electrons in outermost shell, जैसे बेरिलियम दो ही है। हे भगवान, ये मेरी बात को सुनकर भी समझना नहीं चाहते हैं।
यस सर, पता लग गया।
लो जी,
आ गया।
अंशिता की शक्ल देख के बोला था मैं तो।
सर पता नहीं कोई बाहर से ना आवाज करी जा रहा है, पता नहीं मेरा सिर नहीं बच रहा।
तो गलत बात है यार, सुरंग तो नहीं बना तुम्हारे घर के नीचे कोई है?
पता नहीं सर।
ध्यान रखो यार, मैं ये भी नहीं कह सकता कान बंद कर लो फिर तो मेरी आवाज ही सुननी बंद हो जाएगी, <laughs> है ना।
यस सर, वही दो बार मम्मा को भी बोल दिया, मम्मा को तो पता नहीं।
ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एक तो छोटे छोटे बच्चे हैं, एक डिस्टर्बेंस कितनी है। वही मैं कहता हूँ दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है। अंशिता का गम देख के तो मेरे को यही लग रहा है। This is specially the case with element having less than 4 electron. तो मैं किस पे आ गया? लिथियम पे। मैं किस पे आ गया? बेरिलियम पे। मैं किस पे आ गया? बोरोन पे, ठीक है जी। नाउ जैसे L I C L, B E H two, B C L three, L I B, इनके आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन ही कितने पड़े हुए हैं। लिथियम से शुरू करूं तो 1, बेरिलियम के आउटर मोस्ट में 2 जिसको बहुत पहले पढ़ा है, बोरोन के आउटर मोस्ट में थी, तो ये क्या बनाएँगे आपके पास? हाइपोवेलेंट। बच्चे आपके आरपीएस में क्वेश्चन मिलेंगे 3 एंड 4 में, out of the 4 which set, which pair, which group of compound is a hypovalent. तो सिंपल सी बात है, बेरिलियम वाला, बोरोन वाला,
Less than
Less than four
हाइपो वाले मिलेंगे आप। अगर आप इस बात को समझ गए हो तो पिछले पेज को ही आप लोग पढ़ोगे। हाइपोवेलेंट लेस देन 8, बेरिलियम 2 वैलेंसी में, बोरोन 3 वैलेंसी में, लिथियम 1 वैलेंसी में, बोरोन के नीचे पड़ा हुआ एल्यूमिनियम भी 3 वैलेंसी में, hypo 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 hypovalent compound बना रहा है। मैग्नीशियम तो आयनिक बना लेगा ना, तो फिर उसकी बात ही नहीं करेंगे हम।
कोवलेंट कंपाउंड की बात चल रही है, कोवलेंट के अकॉर्डिंगली हम लोग बात कर रहे हैं लिमिटेशंस की, ठीक है जी। तो इतनी बात अगर आप समझ गए हो तो अब हम चलते हैं हाइपर की तरफ। Existence of compound with expanded octet, इसकी सिंपल ट्रिक बताऊंगा मैं आपको, मेरे साथ टिकना। हाइपर वेलेंट, इसकी एक सिंपल ट्रिक बता रहा हूं। एनी एलिमेंट, पहले सुन लो, दो बार सुन लो, तीन बार सुन लो, फिर सबकॉन्शियस माइंड में जब एंटर कर जाए तो एग्जाम्पल भर देंगे इसके पास। क्लियर है? एलिमेंट्स विद एक्सपेंडेड वैलेंसी, कभी भी कंपाउंड बनाएगा, मेरी बात सुनो, सल्फर की ग्राउंड स्टेट वैलेंसी क्या है? दो। सल्फर की ग्राउंड स्टेट वैलेंसी क्या है? दो। सल्फर दो से ऊपर कभी भी कोई वैलेंसी बनाए तो बिना सोचे समझे उसको हाइपर लिखाना। क्लोरीन की ग्राउंड स्टेट वैलेंसी क्या है? एक। अगर वो तीन पांच सात शो करेगा, थ्री फाइव सेवन, तो बिना टेंशन के उसको हाइपर लिख के आ जाना। तो मैं एक लाइन बोल रहा हूं, ध्यान से सुन लो, पहले सुनो फिर लिखेंगे, मैं लिखूंगा मेरे साथ लिख लेना। Element, element in the, element in the expanded valency, element in the expanded valency, इसको भी गोली मारो। Element greater than ground state valency is always considered as a hypervalent. Clear है? अगर किसी एलिमेंट का वैलेंसी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी से ऊपर का कंपाउंड हो, देन ऑलवेज उसको आप क्या बोलोगे? हाइपर, हाइपर। ठीक है जी, तो चेक कर लें। मैं यहां सबसे पहले फास्फोरस लिख रहा हूं, फिर मैं क्लोरीन लिख रहा हूं, एक बीच में सल्फर और फंसाना था, सल्फर क्लोरीन फंसा रहा हूं, ठीक है। कंपाउंड्स इन एक्सपेंडेड, बच्चों को एक्सपेंडेड वैलेंसी तो समझ में आ गई होगी ना?
Yes, four ten grams.
एक्सपेंडेड वैलेंसी मतलब ग्रेटर देन ग्राउंड वैलेंसी। तो अगर कोई फास्फोरस का PCl5, तो बिना सोचे समझे मैं इसको टिक मारने वाला हूं कि ये हाइपर है। सल्फर का SF4 हाइपर है, SF6 हाइपर है, क्लोरीन का F3 हाइपर है, क्लोरीन का F5 हाइपर है, क्लियर। क्लोरीन के नीचे BrF5 हाइपर है, आयोडीन F7 हाइपर है। तो मेन टारगेट अगर बच्चे सुनने में इंटरेस्ट ले रहे हैं, अगर बच्चे सुनने में इंटरेस्ट ले रहे हैं तो उनको समझना चाहिए PCl5, SF4, SF6, ClF3, ClF5, BrF5, IF5, IF7, ये अपनी ग्राउंड स्टेट, फिर मैं कह रहा हूं सबकॉन्शियस माइंड में परमानेंट चला जाना चाहिए। ऑक्सीजन की वैलेंसी दो, सल्फर की दो, लेकिन जब भी सल्फर चार वैलेंसी में मिलेगा, छह वैलेंसी में मिलेगा, एक्सपेंडेड।
Hyper.
हाँ, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सबकी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी वन वन कल ही तो निकाली थी, आज फिर रिवीजन किया। इससे ऊपर जब भी ये मिलेंगे hyper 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 मतलब मोर देन एट।
तो इसको सरदर्द मत बनाओ, इसको सिंपल बना लो। फिर अपनी पूरी पीरियोडिक टेबल पे नजर मार लो। कहते जी मैं इसको देख देख के सोच सोच के बता सकता हूँ कौन हाइपर है, कौन हाइपर है, कौन लेस देन एट है, कौन मोर देन एट है। Hydrogen less than eight, lithium less than eight, beryllium less than eight, boron less than eight. Boron के जैसे कार्बन आया प्रिसाइज ये आठ इलेक्ट्रॉन बना लेगा। फिर सेकंड पीरियड में आते ही, थर्ड पीरियड में आते ही, अगर कोई भी थर्ड पीरियड का मेंबर अपनी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी से ऊपर वैलेंसी शो कर रहा है, सल्फर टू, हाँ हाइपर टू से फोर, फोर से सिक्स, आयोडीन एक से तीन, तीन से पांच, पांच से सात, हाइपर हाइपर हाइपर, इतना सा काम है बस, और कुछ करना ही नहीं है आपने।
हाइपर
कोई हाइपर का सेट कहेगा तो दिमाग पे थोड़ा सा मुश्किल से हल्का सा प्रेशर अप्लाई करना और फिर सोचना टीचर ने क्या बताया था। कोई भी एलिमेंट थर्ड पीरियड का अपनी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी से ऊपर चला जाए, और इसमें से तीन ये मेन है, फॉस्फोरस, सल्फर, क्लोरीन, क्लोरीन के नीचे का ब्रोमीन, ब्रोमीन के नीचे का आयोडीन, ये सब अपनी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी से जब भी ऊपर जाए, गारंटीड उनको expanded octet, expanded octet, hypervalent, जो जो वर्ड तुम्हें ठीक लग रहे हो, एक्सपेंडेड ऑक्टेट भी बहुत अच्छा वर्ड है, ऑक्टेट एक्सपेंड कर गया, क्लियर ना। लो जी इसकी लाइनें पढ़ लें। In a number of compounds there are more than eight valence electrons around the central atom termed as expanded octet. Octet rule doesn't hold good in such cases. PF5, SF6, H2SO4. इसने वो बात लिखी नहीं जो मैंने लिख दी, वो मैंने कंक्लूसिव लिख दी है, एक नहीं दो नहीं पचासों मॉलिक्यूल पे काम आ जाएगी वो। और मैं तो कह रहा हूं यार दुनिया के एक परसेंट मॉलिक्यूल होंगे जो ऑक्टेट रूल पे चल रहे हैं, नाइनटी नाइन परसेंट मॉलिक्यूल तो एनर्जी कॉन्सेप्ट पे चल रहे हैं।
Yes.
Octet rule is only the supporting factor, ठीक है जी। अब है existence of molecules with odd electrons, इसके बारे में इस चैप्टर में अच्छा खासा डिस्कशन है।
सर एक बार स्लाइड से
बस ये वाला है, कौन सी वाली स्लाइड शो करनी है?
सर ये
रुक जा अभी, मैं कौन सा क्विट कर रहा हूं अभी, है बातें तो तू इधर उधर करे जा रहा है इतनी देर से, है
वो संदेशा था कि क्विट कर दो।
सर वो आपका संदेशा था क्या आपको ऊपर?
इसको ये कर लेगा, पार्थ खुद कर लेगा। <laughs> मैं मेरे को तो क्लास में कोई बच्चा बोल देता ना ऑफलाइन में भी, किसी टाइम हो गया, मैंने को निकल ले फिर, सिंपल। तू मुझे थोड़ी बताएगा टाइम हो गया यार, मैं तो स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बात है। पार्थ ने मुझे कुछ कहा नहीं, लेकिन अगर पार्थ कहता तो मैं भी पार्थ को यही बोलता। मैंने कुछ कहा ही नहीं, पार्थ तो, तो इमोशनल हो गया, मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, तेरे को तो अभिनव ने कहा है। <laughs> मैं तो बता रहा हूं कि अगर कोई मुझे ऐसे बोलता ना तो मैं उसको ये कह देता। Odd electrons in the molecules, वो सारे के सारे। और पार्थ इतनी देर से बातें कर रहा था, मैंने इसको टोका ही नहीं, मुझे लगा इसको उधर मजा आ रहा है तो चलो करने दो। Odd electrons in the molecule, जब भी आप सम ऑफ इलेक्ट्रॉन करोगे, जैसे एनओ है सेवन प्लस एट फिफ्टीन हो गया, नाइट्रोजन के सात इलेक्ट्रॉन। अब सोचो इसमें कैसे ऑक्टेट रूल कंप्लीट हुआ होगा यार। ऑक्टेट भी तो इवन इलेक्ट्रॉन रूल है ना, इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ना, और एक अनपेयर्ड तो पड़ा ही होगा इनके अंदर। तो जब भी इस टाइप का कोई मॉलिक्यूल दिख जाए, सम ऑफ इलेक्ट्रॉन कर लेना, seven plus eight plus eight कर लेना, ट्वेंटी थ्री हो गया, देखना इसका सम। तो जब भी ऐसा कोई ओड इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम दिखता है, खट से टिक मार के आ जाओ, it is exceptional case of octet rule. वो ऑक्टेट रूल का एक्सेप्शनल केस है, और ये समरी आपके दिमाग में रहेगी तो ऑक्टेट रूल के बीस पच्चीस क्वेश्चन कर पाओगे आरपीएस असाइनमेंट बुक से। आरपीएस असाइनमेंट बुक से कम से कम पन-, मिनिमम पंद्रह, हाईएस्ट पच्चीस तक क्वेश्चन मिल जाएँगे आपको लेवल टू तक पहुँचते पहुँचते। तो कुल मिलाकर समरी बना दूँ, less than eight more than eight, less than eight hydrogen yes, lithium compound yes, beryllium compound yes, boron compound yes. उसके बाद जैसी किस पे चले कार्बन नाइट्रोजन, ये प्रिसाइज होते हैं आठ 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 पे। जैसे थर्ड ग्रुप में आ गए, ये अपनी ग्राउंड स्टेट से ऊपर जब भी होंगे हाइपर और एक्सपेंडेड। इतना सा काम है, विदाउट क्रैमिंग बात हो सकती है अगर इंटरेस्टेड हो तो। मेन टारगेट होता है इंटरेस्टेड, ठीक है जी। ये सारे इसमें आ गए। Now compounds of noble gases, तो भाई इसी में आ गए ना वो तो। मेरे इस, इस बार एक सेकंड बच्चा, एक सेकंड, वो इसी में आ गए। What is the, what is the valency of xenon, क्या सोच के चलते हो? Ground state valency zero, ground state valency zero.
Sir
अब जीनोन का compound बना दिया एक्ससीएफ टू, जीनोन का कंपाउंड बना दिया एक्ससीएफ फोर।
yes sir hypervalent
हाँ हाइपरवेलेंट, इसको अलग से हाईलाइट करने की नीड नहीं है। तभी मैं कह रहा हूं बुक पे जाओ, अच्छी बात है, लेकिन बुक को इतना छोटा कर दो कि जब तुम फाइनल रिवीजन पे आओ तो दिमाग में दो ही बातें टीचर की घूमनी चाहिए, less than eight more than eight. यही तो कहा था टीचर ने बार बार, less than eight more than eight. तो जीनोन का कंपाउंड, जीनोन का कंपाउंड, जीनोन का कंपाउंड कोई भी अपनी ग्राउंड स्टेट वैलेंसी से ज्यादा शो कर रहा है, मोर देन एट हो गया, हाइपर वैलेंट हो गया। Compounds in the expanded valency वो हमेशा क्या होंगे, हाइपर होंगे। ये भी डन हुआ। Theory doesn't account the shape, ये तो बेचारे पे ब्लेम लग गया फालतू वाला, इसने ऐसे एफर्ट्स ही नहीं किए थे बेचारे ने। इसने क्या बताया था कि आउटर मोस्ट में एट है तो स्टेबल है, नहीं है तो अनस्टेबल है। इस पे शेप की जिम्मेवारी वैसी डाल दी बेचारे पे, ये तो ब्लेम है फालतू वाला ना। अब यूँ बोले कि मनोज बंसल की कमियाँ बताओ, तो क्या नीचे लिख दो ये बायो नहीं पढ़ा सकता, ये ना फिजिक्स नहीं पढ़ा सकता, इसको तो हिस्ट्री बिल्कुल नहीं आती है, सोशियोलॉजी तो इससे पूछो तो इसको स्पेलिंग भी नहीं आती है। ऐसी बातें करो, ये कोई मेरे पे ड्रो, ये गलत ड्रॉबैक हो गई मेरे साथ। तो ये तो बेचारे को गलत ब्लेम कर रहे हो ना कि शेप नहीं बता पा, इतनी तो बेचारे की ताकत ही नहीं थी, इस इतनी रेंज ही नहीं थी बेचारे की, लिमिट से बाहर बात कहोगी ये तो। Doesn't explain the relative stability of the molecule being totally silent about the energy of molecule. हम तो कह ही रहे हैं एक सपोर्टिव फैक्टर जरूर है, लेकिन ओवरऑल किसी को मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी समझानी है तो आपको एंड मोमेंट पे कहाँ आना पड़ेगा, एनर्जी कॉन्सेप्ट पे। उसके अलावा कोई आपके पास,
Exothermic
हाँ जी, no explanation about shape and no information about energy.
No explanation of the stability of molecule on the behalf of energy. No explanation of the stability of molecule with respect to energy. इसने मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी एनर्जी के पर्सपेक्टिव पे एक्सप्लेन नहीं की। इसने मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी एनर्जी के बिहाफ पे एक्सप्लेन नहीं की। अब टाइम एक मिनट रहेगा, नहीं तो मैं आपसे सुनना चाहता था सारे पॉइंट्स, तो मैं इश्मीत से सुन लेता हूँ। इश्मीत को देखकर जल्दी से बोल दो।
सबसे पहले लिमिटेशन है कि compounds of hydrogen, then the hypervalent जो भी होते हैं elements, then hypervalent, then the, the molecules which have odd number of electrons, then it, it didn't give any explanation about the shape, and there was no explanation of the stability on the basis of energy.
hmm. हम्म, ये सिर्फ और सिर्फ ऑक्टेट के बेसिस पे स्टेबिलिटी एक्सप्लेन करता है, इसीलिए इसके सारे drawback less than eight more than eight वाले सारे इसके ड्रॉबैक है। अब टोटल आपके पास फ्रीडम है इसके क्वेश्चन करने की। एग्जैक्ट आरपीएस टू वन टू थ्री फोर आपकी पूरी की पूरी हो जाएगी, और सेक्शन वन भी हो जाएगा, सेक्शन टू में भी आप आराम से हटा सकते हो ना, कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? और असाइनमेंट के भी आप थर्टी फाइव नंबर तक क्वेश्चन आराम से कर सकते हो आप, थर्टी फाइव। फिर वीबीटी हमारी शुरुआत हो जाएगी। अब पार्थ जी की एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन था कि सारी स्लाइड्स दिखा दो, क्योंकि मैं इधर उधर बातें कर रहा था, तो ये लो जी, यहां से कोऑर्डिनेट बॉन्ड शुरू हुआ, यहीं से शुरू किया था हमने मेरे ख्याल में,
Yes sir.
और ये था एच टू, ये एग्जैक्ट था एच टू मॉलिक्यूल।
मैंने आपको एग्जाम्पल सेवन बोला।
हाँ वो बता देता हूँ अभी ना, अब टाइम, टाइम के साथ एक मिनट ऊपर निकल गया, वैसे भी स्लाइड देख लो। अ, उसको करना ही है डिस्कशन हमने, वैसे एक राउंड में एक दो तीन चार पांच सारे करने ही हमने, टेंशन ना लो। ये पहला पेज
ये क्या
क्या बेटा,
कहाँ तक आएगा?
सिलेबस हाइब्रिडेशन तक आएगा कंप्लीट। आरपीएस मैं, अ, बता दूंगा आपको ना कहां तक, कौन सी आरपीएस तक आएगा।
Okay sir, thank you sir.
ये आपका फोर्थ पेज हो गया, थर्ड जो भी था, जिसको भी देखना है जल्दी से देख लो भाई, आपका ब्रेक शुरू हो चुका है। ये लो जी, इसको जरूर तीन चार बार रिवाइज कर लेना भाई, एज ए होमवर्क इसको कम से कम तीन बार रिवाइज कर लेना, ठीक है। चलो जी मिलते हैं,
Thank you sir.
Okay बेटा, ओके बेटा, Okay ji, okay
Thank you sir.
Thank you sir.
Okay.